हेलो फ्रेंड्स, मैं Sunita Verma और आपका स्वागत करती हूँ इन छोटे छोटे प्यारे प्यारे Succulents के साथ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इन Succulents की। सक्यू यानी इसका अर्थ है जूस। ऐसे प्लांट्स जो अपने अंदर जूस यानी पानी को स्टोर करते हैं उन्हें हम Succulents कहते हैं। ये प्लांट नेचुरली वहाँ ग्रो करते हैं जहाँ पर पानी कम होता है, यानी कि डेजर्ट प्लेसेस में। तो जब इन्हें पानी या खाना नहीं मिलता वहाँ पर, तो ये अपने अंदर स्टोर किए हुए पानी और खाने को यूज़ करते हैं। वैसे फ्रेंड्स, ये जो प्लांट्स हैं इनकी care कम ही करनी पड़ती है, परंतु फिर भी कई ऐसी बातें हैं जिन्हें हमें Succulents उगाने के लिए ज़रूर ध्यान में रखना होता है। सबसे पहला है कि जो Succulents हैं, जब हम इन्हें खरीदने जाते हैं तो उससे पहले हमें ये ध्यान देना चाहिए कि हमारे एरिए का टेम्परेचर कैसा है और जो Succulents हम खरीद रहे हैं वो किस एरिए का है, यानी कि टेम्परेचर वेरिएशन जो है उसके ऊपर हमें ध्यान रखना चाहिए। इन प्लांट्स के ऊपर टेम्परेचर वेरिएशन का बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। जो कोल्ड डेजर्ट के प्लांट्स हैं वो हमारे यहाँ उन्हें बहुत मुश्किल हो जाते हैं। दूसरी बात है, जब हम नर्सरी से प्लांट खरीदते हैं तो उस समय ये अच्छी तरह चेक कर ले कि उसमें कई फंगस तो नहीं लगी। अगर प्लांट में इन प्लांट्स की एक बात है कि अगर इनमें एक बार फंगस लग जाती है Succulents में तो फिर उन्हें ठीक करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, यानी कि एक बार गलने लगे तो उसके बाद इन्हें ठीक करना बहुत मुश्किल हो जाता है। फिर है तीसरा पॉइंट, घर लाने के बाद। घर लाने के बाद जब हम इन्हें अपने पॉट्स में लगाते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा ध्यान रखने की बात है इनकी सॉइल। वैसे तो इन मार्केट में भी इनकी सॉइल बनी हुई आती है, पोरस सॉइल होती है जो कि बिल्कुल भी पानी को नहीं रोकती। लेकिन अगर आप घर में अपनी इनकी सॉइल बनाना चाहते हैं तो आप सॉइल में सैंड की मात्रा ज़्यादा रखें, जिससे कि जो भी पानी आप डालें वो बाहर ड्रेन आउट हो जाए। या फिर दूसरी बात है कि जब इन्हें हम लाते हैं ना, तो इन्हें लाने के बाद जो है छोटे से छोटे पॉट में लगाएँ। मैंने अपने एक्सपीरियंस से ये नोट किया है कि Succulents को हम जितने छोटे पॉट में लगाते हैं उतना ही वो अच्छा ग्रो करता है। या फिर बास्केट में, जैसे मेरे बड़े वाले जो Succulents है वो सारे बास्केट में लगे हुए हैं। तो अब बास्केट में क्या होता है कि जितना भी हम पानी डालते हैं थोड़ी देर में वो पानी सारा का सारा बाहर निचोड़ जाता है, तो उससे क्या है मिट्टी बिल्कुल भी सोगी नहीं होती।
फिर है वाटर। वाटर तो इन्हें कम चाहिए, ये तो आपको मालूम ही हो गया होगा कि भाई जब ये Succulents है अपने अंदर पानी को स्टोर करके रखते हैं तो इसका मतलब इन्हें पानी की ज़रूरत बहुत ही कम होती है। जैसे ये छोटे छोटे हैं, इनमें भी अगर आप वंस अ वीक डाल देंगे पानी तो भी ये प्लांट आपके बहुत ही अच्छे ग्रो करेंगे, यानी कि इन्हें सूखी मिट्टी पसंद होती है। और इन्हें जो धूप है वो धूप में ज़्यादा अच्छे ग्रो करते हैं। धूप में प्लांट्स जो है वो इसके घने प्लांट्स होते हैं और ग्रोथ बहुत अच्छी होती है, इनके ऊपर शाइनिंग भी काफ़ी अच्छी रहती है। तो इसलिए इन्हें जो है ऐसे रख, ऐसी जगह रखें इन्हें रखने के लिए जहाँ की जो है मॉर्निंग की धूप आए, क्योंकि अगर शाम की धूप आएगी या दोपहर की धूप आएगी तो वो तेज़ धूप होगी, उससे इनका ख़राब होने का डर रहता है। तो ऐसी जगह रखे जहाँ की इनके ऊपर सुबह की धूप ज़रूर आए। प्रोपगेशन, इन्हें प्रोपगेट करना आसान होता है। इसके दो तरीके हैं। ज़्यादातर प्लांट्स को हम इसके प्लांट्स को लीफ से प्रोपगेट कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं। यानी कि जो इसकी ये पुरान, पुरानी लीव्स होती हैं, पकी हुई लीव्स होती है, उन्हें सॉइल में रख दें और फिर उसके बाद वो जो लीव्स है जब वो सॉइल के टच में आती है तो उनमें से छोटी छोटी रूट्स निकलने लगती है। जब लीफ की लीफ मतलब उसमें से जो रूट्स ग्रो कर रही है वो थोड़ी बड़ी हो जाती हैं तो फिर हम दूसरे पॉट में लगा लें, या फिर जिस पॉट में हमें ये प्लांट्स उगाने हैं उसी पॉट में इन्हें पत्तियों को लगा लें। दूसरा मेथड है इनके पप्स के थ्रू, जैसे कि एलोवेरा का प्लांट हो गया और आपका स्नेक प्लांट है, तो इनकी जड़ में या हवर्थिया है, जैसे ये हवर्थिया की जड़ में ये छोटा सा पप निकल रहा है, छोटा सा प्लांट निकल रहा है, इन प्लांट को भी आप दूसरे पॉट में चेंज कर सकते हैं। आई होप आपको Succulent से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन के आंसर्स मिल गए होंगे। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you very much friends.